मैंने आपका पोग्राम भाधवाल टीवी पे देखा था मेरा नाम बोविन तिवारी है मैं कॉलेज में प्रोफेसर हूं मैं जाए जिस एरिया में रहता हूं उस एरिया के आज पास कई मुस्लिम और्गनाजेशन अपनी स्कूल चलाते हैं और उस स्कूल में स्टार्टिंग म जब प्रेवर होता है वहां पर नहीं मैंना वंदे मातरम गाया जाता है जब मैंने उनके प्रिंस्पल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो आप वंदे मातरम कि भी नहीं गाते हो स्कूल में तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है और उनकी स्कूल में कई स्कूलों में हि हिंदी भाशा इच नहीं है हिंदी इच नहीं पड़ाया जाता और उनके कासना देश-भक्ति की कुछ भी पढ़ाने के लिए वे तकत्राते हैं कि देश-भक्ति के लिए आपके मजब में किस से डिफाइन किया गया है यह जरा मुझे बताएंगे भाशा इसाब ने सवाल पूच्छा है कि वो कई बार मेरी प्रोग्रैम सुनते हैं टेलेविशन पे और कहाए कि एक इलाका है जहा कई मुस्लमान स्कूल है लेकिन महाँ वंदे मातरम नहीं पढ़ाया जाता है हिंदी नहीं पढ़ाया जाता है किया सही है और आपके मजब में अपड़ने के लिए इसलाम में देश भक्ती के बारे में क्या जाता है कि दिए 5 गाना चाहिए कि कोई भी घाना चाहेँ अपक्षची रख कहते है उसकी मानी क्या है आप जब बंदे मातरम पड़ते है उसकी मानी है कि हम सिजदा करते है इस देश जो हमारी माता है ऐसे कहा जाता है और हम इसकी पूझा करते है ये हमारे लिए शिर्क है शिर्क है इसलाम में और गलत है हिंदुजम में भी आपको इबादत सिर्फ करना चाहिए एक खुदा की दर्टी की नहीं तो हिंदुजम में भी गलत है क्रिशेनिटी में भी गलत है इसलाम में गलत है लेकिन आम हिंदु अपने मजब को नहीं जानते अपनी मजबी किताबे नहीं पड़े है इसलिए कोई भी आप गाना गाते है अगर उसके मानी खुदा की खिलाफ है अगर उसके मानी खुदा की खिलाफ है बगवान के खिलाफ तो ऐसा गाना गाना घलत है आप ने मुझे शुरुवात में नमस्ते कहा नमस्ते के क्या माणिए भैसाब आज पूल सकते हैं कि नहीं पता है क्या मानिए मैकरफोन अन कीजिए थर भैसाब का नमस्ते मतलब मैं सर जुका के मैं आपको नमन करता हूं सर जुका के आप मुझे नमन करता हूं, सर जुका के, सर जुका के मुझे नमन करना शिर्क है, हराम है, प्राइबिटेड है, आप मेरे सामने भी सर नहीं जुका सकते हैं, चाहे आप मुझे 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 करते हैं, चाहे आप मेरे इज़त करते हैं, फिर भी आप मेरे सामने स सकते सर शुकाना चाहीए तो सिर्फ खुदा के सामने अल्ल्भ के सामने और मैं खुदा नहीं हूँ आप जानते आप मेरी इंजट कर सकते हैं मेरी बात जो मैं कहतां उसको इंप अपर अमर कर सकतें आप समझें ना मैं आपके सामने जुक नहीं सकता हूं यह सिर जुकेंगा तो सिर्फ अला के सामने सिर्फ फुदा के सामने तो आपने बड़पन में मुझे कहा लिकिन अगर घलत चीज कहा तो मैं वापस से जवाब नहीं दे सकता हूं क्यूंकि मैं जानता हूं जो लोग नहीं जानते वो ऐसे हरकत कर सकते हैं मिसाल के तोर पे एक मेना पहले मैं जब बंबे एपोर्ट पे था तो एक और था हिंदू खातुन मुझे पूची के आप डॉक्टर जाकिन नाइक है आई डॉक्टर जाकिन नाइक मैंने कहा जी यह ओ ओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ-ओओ प्रश्वारी